नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UPTET की, यानी कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा की, और उसके बाद में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की। दोनों की कोर्ट अपडेट है। सबसे पहले बात करते हैं UPTET की। सुबह मैंने एक वीडियो बनाया था UPTET पर और आप लोगों को बताया था कि लखनऊ बेंच में कोर्ट नंबर 18 में आज इस केस की सुनवाई होनी है और इसमें मामला था कि NIOS से जिन विद्यार्थियों ने डीएलएड का कोर्स किया था उन विद्यार्थियों को UPTET में अनुमति नहीं दी गई थी आवेदन करने का, जबकि ऐसे ऑर्डर आ चुके हैं NCTE से और बहुत सारे ऑर्डर आ चुके हैं कि इन विद्यार्थियों को मौका दिया जाए और ये सरकार का ही कोर्स होता है, सरकारी कोर्स होता है। तो पहली ही सुनवाई में इन विद्यार्थियों को राहत मिल गई है। ये केस नंबर 15 यहाँ पर देख सकते हैं, अजीत कुमार तिवारी और बहुत सारे जो छात्र थे जिन्होंने यह याचिका दाखिल की थी और इन्होंने मांग की थी कि हमको भी आवेदन करने का मौका दिया जाए। तो पहली ही सुनवाई में इन विद्यार्थियों को मौका दे दिया गया है। जिन विद्यार्थियों ने national institute of open school यानी कि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान से जिन्होंने भी डीएलएड या बीटीसी किया है, अब ये विद्यार्थी UPTET में के लिए आवेदन कर सकेंगे। लेकिन एक कंडीशन भी लगाई गई है, ऑर्डर में भी ऑर्डर अपलोड नहीं हुआ है, वेबसाइट पर थोड़ी देर में अपलोड हो जाएगा। अभी तो छात्रों और वकीलों ने ये बात बताई है। ये बताया गया है कि इन विद्यार्थियों का परिणाम फिलहाल अभी जारी नहीं किया जाएगा, केवल ये विद्यार्थी आवेदन करेंगे और परीक्षा देंगे। उसके बाद में अभी इसकी जो नेक्स्ट तारीख है वो लगाई जाएगी, जवाब मांगा जाएगा और उसके बाद में आगे की जो प्रोसेस है, तो यानी कि जो परिणाम होगा वो हाई कोर्ट के अधीन रहेगा। कुल मिलाकर के हाई कोर्ट ने बहुत अच्छा काम किया कि भर्ती फंसी नहीं, भर्ती क्या कहें UPTET फंसा नहीं। नहीं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आवेदन की तिथि समाप्त हो जाती है और उसके बाद में ऑर्डर आता है आवेदन करने के लिए, फिर समस्या होती है, उससे परीक्षा में देरी हो सकती थी। अब आपकी जो परीक्षा है वो 28 नवंबर को ही हो जाएगी। जिस तरीके से सभी विद्यार्थी आवेदन करेंगे उसी तरीके से ये लगभग डेढ़ लाख विद्यार्थी जो NIOS के हैं ये विद्यार्थी भी आवेदन करेंगे। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की। उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती में इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो मामला डबल बेंच में चल रहा था उसका ऑर्डर आ गया है, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये जो है सुप्रीम कोर्ट की अपडेट नहीं है, ये हाई कोर्ट की अपडेट मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। कोर्ट नंबर उनतालीस में इसकी सुनवाई हुई थी, स्पेशल अपील नंबर ये दो सौ उनतालीस टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, ये कल सुनवाई हुई थी, इस पर बहस हुई थी और इसका जो ऑर्डर आया है वो आज आया है। ऑर्डर में बहुत कुछ तो अभी क्लियर नहीं है और लास्ट में बहुत लास्ट में ये कहा गया है कि आप जो है वो पीआईएल दाखिल करें। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात है आप लोगों के लिए कि ये बताया गया, ये देखिए विद्यार्थियों की बस से ये बताया गया है कि 20 अक्टूबर से परीक्षाएं हैं, इसलिए जो तारीखें हैं वो जल्दी लगाई जाएं और इसमें जो तारीख है वो 18 अक्टूबर लगा दी गई है। अब ये केस पीआईएल इसकी जो है वो दाखिल की गई है, पीआईएल में कन्वर्ट कर दिया गया है। कोर्ट ने, कोर्ट का ये जो आप आर्डर पूरा पढ़ेंगे, काफ़ी लंबा आर्डर है, इसमें बहुत सारी बातों का की चर्चा की गई है। अलग अलग राज्यों में जहां पर दरोगा भर्ती के लिए उम्र सीमा में छूट दी गई है। और तो जो इनकी जो रिट फाइल थी डबल बेंच में, अब जो अगस्त में जो ऑर्डर आया था जिसके विरोध में सिंगल बेंच का ये डबल बेंच में मामला गया था, क्योंकि उसमें उसमें विद्यार्थियों की जो याचिका थी वो खारिज कर दी गई थी सिंगल बेंच में, तो उसी को चैलेंज किया था डबल बेंच में। कोर्ट ने कहा है कि अब आप जो है एक पीआईएल दाखिल करिए और ये जो है पीआईएल की जो सुनवाई है वो 18 तारीख को होनी है। देखते हैं 18 तारीख को क्या होता है और 18 तारीख को जो भी अपडेट होगी मैं आपको इस चैनल के माध्यम से दे दूंगा। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।